Welcome to next exam. आज है 2 जनवरी 2024 और 2 जनवरी 2024 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की क्वीन मार्गरेट सेकंड ने पद छोड़ने की घोषणा की है? तो मार्गरेट सेकंड ये डेनमार्क की क्वीन थी और ये पिछले बावन साल से डेनमार्क की क्वीन थी और अब इन्होंने क्वीन का पद छोड़ने की घोषणा की है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है मार्गरेट सेकंड, ये अभी तक डेनमार्क की क्वीन थी और ये अभी 14 जनवरी को अपना पद छोड़ देंगी और इनके बाद इनके बेटे फ्रेडरिक नए क्राउन बनेंगे। जो फ्रेडरिक हैं वो नए प्रिंस क्राउन बन जाएंगे। अब डेनमार्क, तो ये है मैप में डेनमार्क। डेनमार्क की कैपिटल क्या है? कोपेनहेगन। डेनमार्क की करेंसी क्या है? डेनिश क्रोना। और डेनमार्क के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? मैटे फ्रेडरिक्सन। कौन है? मैटे फ्रेडरिक्सन। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के किस खिलाड़ी ने वनडे क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो ऑस्ट्रेलिया के फेमस खिलाड़ी हैं डेविड वार्नर, इन्होंने अभी वनडे क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं डेविड वार्नर और इन्होंने अभी वनडे क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। अच्छा, ये ऑस्ट्रेलिया के हैं, तो ये है मैप में ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया कैपिटल क्या है? कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया करेंसी क्या है? Australian dollar. और ऑस्ट्रेलिया के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? Anthony Albanese. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय कानूनी सेवा प्राधिकरण यानी कि NALSA का कार्यकारी अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है?
तो अभी संजीव खन्ना को N A L S A का कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, इसकी फुल फॉर्म आप याद कर लो। N A L S A की फुल फॉर्म है नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी। क्या है full form? National legal service authority. अब ये नए कार्यकारी अध्यक्ष हुए हैं, तो अभी रिसेंट अपॉइंटमेंट मैंने यहाँ लिखे हैं। महाराष्ट्र पुलिस का नया डीजीपी रश्मि शुक्ला को नियुक्त किया गया है। ध्यान रखना, अभी तीन डीजीपी इंपॉर्टेंट है। एक तो ये महाराष्ट्र पुलिस के डीजीपी बन गए हैं रश्मि शुक्ला। दूसरा मैंने आपको बताया था कि राजस्थान की डीजीपी का अतिरिक्त प्रभार उत्कल रंजन को दिया गया। किसे? उत्कल रंजन को। और तेलंगाना के डीजीपी कौन बने थे? रवि गुप्ता। अच्छा, N H S R C L के निदेशक के रूप में प्रमोद शर्मा को नियुक्त किया गया। वायुसेना मुख्यालय नई दिल्ली में महानिदेशक मकरंद रानाडे बने। भारतीय कुश्ती महासंघ का अध्यक्ष संजय सिंह को चुना गया, लेकिन अब कुश्ती संघ को ही रद्द कर दिया गया है। सलाम बॉम्बे फाउंडेशन के लिए स्वास्थ्य राजदूत अमृता रायचंद को नामित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य यानी कि डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो के नए राष्ट्रपति के रूप में चुना गया? तो अभी फेलिक्स त्सिसेकेदी को डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो का नया राष्ट्रपति चुना गया। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ध्यान रखना, रिपब्लिक ऑफ कांगो अलग है और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो अलग है। मैप में देखो, ये है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो, इसी की बेस्ट साइड में आपको कांगो दिखाई दे रहा होगा। तो जो बेस्ट साइड में दिखाई दे रहा है वो है रिपब्लिक ऑफ कांगो और ये है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो। तो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं फेलिक्स त्सिसेकेदी। ये हैं फेलिक्स त्सिसेकेदी और ये अब डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो के नए राष्ट्रपति बन गए। अच्छा, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो की कैपिटल क्या है? किंशासा। और इसकी करेंसी क्या है? कॉन्गोले फ्रैंक। कौन है? कॉन्गोले फ्रैंक। अच्छा, अभी मिस्र के राष्ट्रपति ने 89.6% वोट के साथ तीसरा कार्यकाल जीता। एंड्री राजोएलिना को मेडागास्कर का फिर से राष्ट्रपति चुना गया। न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में क्रिस्टोफर लक्सन ने शपथ ली। जोसेफ बोकाई ने लाइबेरिया के राष्ट्रपति का चुनाव जीता। ल्यूक फ्रेडेन को लग्जमबर्ग का प्रधानमंत्री चुना गया। जेवियर माइली ये अर्जेंटीना के राष्ट्रपति चुने गए। जेवियर माइली का नाम सुन के याद आता है कुछ? अभी इन्होंने ब्रिक्स की सदस्यता में हासिल करने से मना कर दिया है, यानी कि ब्रिक्स की सदस्यता में जाने से इन्होंने मना कर दिया है। अभी अर्जेंटीना को ब्रिक्स में शामिल होने का इनविटेशन दिया गया था, लेकिन उस इनविटेशन को इन्होंने रिजेक्ट कर दिया।
अच्छा, पेड्रो सांचेज ये स्पेन के फिर से प्रधानमंत्री चुने गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी कि सीआरपीएफ का महानिदेशक नियुक्त किया गया? तो आईपीएस अधिकारी हैं अनीस दयाल सिंह, इनको अभी सीआरपीएफ यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, सीआरपीएफ की स्थापना कब हुई थी? 1939 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे राजस्थान के मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया? तो अभी राजस्थान के मुख्य सचिव के रूप में सुधांश पंत को नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं सुधांश पंत और इन्हीं को राजस्थान के मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। और अभी मैंने आपको बताया था कि उत्कल रंजन को राजस्थान के डीजीपी का एडिशनल चार्ज दिया गया है। और एक ये नाम लिखा है त्रिपुरारी शरण, ये बिहार के मुख्य सूचना अधिकारी बने हैं। अब राजस्थान के मुख्य सचिव बने हैं सुधांश पंत, तो मैप में देख लो, ये है राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन बन गए हैं? भजन लाल शर्मा। और राजस्थान के गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अच्छा, ईस्टर्न राजस्थान कैनल प्रोजेक्ट पर राजस्थान और मध्य प्रदेश के बीच सहमति हुई है। मैंने आपको बताया था ये क्या है, ईस्टर्न राजस्थान कैनल प्रोजेक्ट। जो राजस्थान में चंबल नदी बहती है वो राजस्थान की मैक्सिमम जल आवश्यकताओं को पूरा कर देती है, लेकिन साउथ ईस्ट राजस्थान के कुछ तेरह जिले ऐसे हैं जहां की जल आवश्यकताओं को ये पूरा नहीं कर पाती। तो उनकी जल आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए ये ईस्टर्न राजस्थान कैनल प्रोजेक्ट है और इस पर अभी राजस्थान और मध्य प्रदेश के बीच सहमति बन गई है। अच्छा, लोक कलाओं को समर्पित ग्यारह दिवसीय लोक रंग महोत्सव ये जयपुर में आयोजित होगा। भारत का पहला वेटलैंड शहर उदयपुर बनेगा। धौलपुर करौली बाघ अभ्यारण्य ये राजस्थान में स्वीकृत हुआ था और राजस्थान में तैंतीस खेलो इंडिया केंद्रों का उद्घाटन भी किया था। अच्छा, राजस्थान में सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है, केवलादेव घाना पक्षी विहार है और मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फरवरी 2024 में कौन सा देश अपना दूसरा एच थ्री रॉकेट लॉन्च करेगा? तो जापान अभी फरवरी 2024 में अपना दूसरा एच थ्री रॉकेट लॉन्च करेगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब जापान करेगा तो ये है मैप में जापान। जापान की कैपिटल क्या है? टोक्यो। जापान की करेंसी क्या है? येन। और जापान के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? फुमियो किशिदा।
अभी जापान को समुद्र के अंदर ज्वालामुखी विस्फोट के बाद नया द्वीप मिला है। इसरो जापान की स्पेस एजेंसी की मदद से अगला चाँद मिशन पूरा करेगा। जापान के योकोहामा में डांसिंग पिकाचू कार्यक्रम का आयोजन किया गया। 2022 में जापान की जनसंख्या 8 लाख से अधिक घट गई है और भारत और जापान ने तेन स्कॉर्पियन पनडुब्बी के निर्माण के लिए समझौता किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने कहा एनसीडीएफआई के नए कार्यालय भवन की आधारशिला रखी है। तो हमारे केंद्रीय मंत्री हैं अमित शाह, इन्होंने अभी गांधीनगर में एनसीडीएफआई के नए कार्यालय भवन की आधारशिला रखी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब एनसीडीएफआई इसकी फुल फॉर्म आप याद कर लो। इसकी फुल फॉर्म है National Cooperative Dairy Federation of India. क्या है इसकी full form? National Cooperative Dairy Federation of India. Next question है, हाल ही में सोलह में वित्त आयोग का चेयरमैन किसे बनाया गया? तो नीति आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष हैं अरविंद पनगड़िया, इनको अभी सोलह में वित्त आयोग का चेयरमैन बनाया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं अरविंद पनगड़िया और इन्हीं को सोलह में वित्त आयोग का नया चेयरमैन बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में सुनामी का हाईएस्ट अलर्ट जारी किया गया? तो अभी जापान में 7.4 से 7.6 के रिक्टर स्केल पर भूकंप आया है और उस भूकंप के बाद अब जापान में सुनामी का हाईएस्ट अलर्ट जारी किया गया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। जापान के बारे में तो अभी मैंने आपको बताया है। अच्छा, मैंने दिसंबर 2023 के पूरे मंथ के Current Affairs का ये वीडियो बना दिया है। ये दिसंबर का मंथली Current Affairs का वीडियो है। इस वीडियो को अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो इसे आप देख लो, इससे दिसंबर के पूरे मंथ के आपके Current Affairs रिवाइज हो जाएँगे। आपको यूट्यूब पर बस इतना सर्च करना है, दिसंबर 2023 Current Affairs by Indresh RC, और आपको ये वीडियो मिल जाएगा। ये वीडियो मैंने फैक्ट स्टडी चैनल पर अपलोड किया है, उस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो। वहाँ पे मैं मंथली और वीकली वीडियो अब रेगुलर बनाऊँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार नवंबर में कोर सेक्टर आउटपुट ग्रोथ घटकर कितनी रह गई है? तो अभी एक रिपोर्ट आई है और इस रिपोर्ट के अनुसार नवंबर में जो आठ कोर सेक्टर हैं उनकी आउटपुट ग्रोथ रिपोर्ट घटकर 7.8 परसेंट रह गई है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे झारखंड हाई कोर्ट का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया? तो जस्टिस चंद्रशेखर को अभी झारखंड के हाई कोर्ट का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं जस्टिस चंद्रशेखर और इनको झारखंड हाई कोर्ट का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है।
अब झारखंड, तो ये है मैप में झारखंड। झारखंड की कैपिटल क्या है? रांची। झारखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? हेमंत सोरेन। और झारखंड के गवर्नर कौन है? सीपी राधाकृष्णन। अभी झारखंड सरकार ने आदिवासियों और दलितों के लिए वृद्धावस्था पेंशन की आयु को घटाकर 50 वर्ष कर दिया है। ये आयु पहले 60 वर्ष थी, अब इसे घटाकर 50 वर्ष कर दिया है। प्रधानमंत्री मोदी ने दस हजार में जन औषधि केंद्र का उद्घाटन झारखंड के देवघर में किया। श्रमिकों के लिए न्यूनतम मजदूरी सुनिश्चित करने के लिए कदम उठाने वाला राज्य झारखंड बना और झारखंड ने अ हेल्प कार्यक्रम शुरू किया। झारखंड में कर्मा पूजा त्योहार मनाया गया। इतना आप झारखंड के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बयासी में भारतीय इतिहास कांग्रेस का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो अभी तेलंगाना में बयासी में भारतीय इतिहास कांग्रेस का आयोजन किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब तेलंगाना, तो ये है मैप में तेलंगाना। तेलंगाना की कैपिटल क्या है? हैदराबाद। तेलंगाना के नए चीफ मिनिस्टर कौन बने हैं? रेवंत रेड्डी। और तेलंगाना की गवर्नर कौन है? डॉक्टर तमिलसाई सौंदरराजन। अभी तेलंगाना सरकार ने महिलाओं और ट्रांसजेंडर्स के लिए मुफ्त बस यात्रा शुरू की है। गद्दाम प्रसाद को तेलंगाना का नया विधानसभा अध्यक्ष चुना गया। तेलंगाना सरकार ने रवि गुप्ता को नया डीजीपी अपॉइंट किया। ये मैंने आपको इसी वीडियो में बता दिया है। इन्हें चीजों को आप रिवाइज करते रहो। जैसे ही अभी तीन डीजीपी बन गए हैं, तीनों डीजीपी आप रिवाइज करो, एक भी डीजीपी का नाम आए तुरंत रिवाइज करो। जैसे तेलंगाना के डीजीपी रवि गुप्ता बने हैं, महाराष्ट्र की डीजीपी रश्मि शुक्ला बनी है और राजस्थान की डीजीपी का एडिशनल चार्ज उत्कल रंजन को दिया गया है। दुनिया के पहले थ्री डी प्रिंटेड टेम्पल का उद्घाटन तेलंगाना में हुआ। ध्यान रखना, दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड टेम्पल ये तेलंगाना बना है। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि दुनिया का पहला three D printed post office कहाँ बना है, तो वो बेंगलुरु में बना है। प्रधानमंत्री मोदी ने तेलंगाना में रामागुंडम एनटीपीसी परियोजना का उद्घाटन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार स्वामित्व योजना के तहत सरकार द्वारा लगभग कितने करोड़ संपत्ति कार्ड वितरित किए गए हैं? तो स्वामित्व योजना, इसके तहत अब तक 1.25 करोड़ संपत्ति कार्ड वितरित किए गए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। स्वामित्व योजना क्या है? इसमें क्या हो रहा है, जो ग्रामीण घर होते हैं उनका मानचित्रण किया जा रहा है और उसके तहत संपत्ति कार्ड वितरित किए जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दक्षिणी नौसेना कमान के तेईसवें flag officer commanding in chief के रूप में किसने पदभार संभाला है? तो ये संभाला है बी श्रीनिवासन ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। किसने? बी श्रीनिवास ने।
अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी कहाँ बीएपीएस हिंदू मंदिर का उद्घाटन करेंगे? तो अभी 14 फरवरी को प्रधानमंत्री मोदी यूएई की कैपिटल अबू धाबी में बीएपीएस हिंदू मंदिर का उद्घाटन करेंगे। यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अच्छा, मैंने यूपी जीके का ये एक स्पेशल वीडियो बनाया है, इसमें यूपी जीके के ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन मैंने कवर किए हैं और यूपी पुलिस का जो एग्जाम होने वाला है उसके लिए सारे क्वेश्चन मैंने इसमें कवर किए हैं और भी एग्जाम के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मैंने इसमें कवर किए हैं और डिस्कस किए हैं। तो अगर आप यूपी के किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो इस वीडियो को आप जरूर देख लो, और स्पेशली अगर आप पुलिस की तैयारी कर रहे हो तो अब ये वीडियो आपके लिए बहुत नेसेसरी है। इस वीडियो में मैंने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो यूपी जीके के हैं कवर किए हैं, तो इस वीडियो को आप एक बार देखिए। ये वीडियो आज शाम को सात बजे अपलोड हो जाएगा। शाम को सात बजे इसी नेक्स्ट एग्जाम चैनल पर ये वीडियो अपलोड होगा। इस वीडियो को आप जरूर देखना। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किसे महाराष्ट्र पुलिस का नया डीजीपी नियुक्त किया गया? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम और एक्स पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram और एक्स पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.